मैं ओम प्रकाश्क यूरिया कर्मियर आम आधी पार्टी जम्मू संभाव आज का जो मीडिया से रूबरू होने का जो मुख्य उदेश्य है वो है किसानों को लेके किसानों की समस्याओं को लेके क्योंकि इसमें दान रुपाई का काम चल रहा है और ये दस दिन बहुत अधर जो आर्स पुरा दिशना को एक मताबग जो पानी महया होना चाहिए से लेके साथ फुट नविंच तक पानी मिलना चाहिए पर और पिछले मेहने की आप आवरेज देखो छे फूट से ज्यादा पानी वहां से नहीं छोड़ा गया जब तक बेली चलाना से बिश्णा आरस्पुरा की रिन्वीर नहर में पानी प्रापर नहीं छोड़ा जाएगा तब तक यह किसानों के जो खेतों तक पानी पहुंचाना ना मुंकिन है और जहां तक के सरकार का दावा है कि हम तक बार्डर के अंतिम शोर तक हम पानी पहुंचाएंगे किसानों को पानी महया करेंगे वह कभी भी पॉसिवल नहीं हो सकता जब तक वहां से बेनी चलाना से वहां से जो हमारी डिस्ट्रिबूटरी जैं वहां पे प पांच फूट पानी चाहिए पांच फूट गेज का पानी चाहिए दोनों नहरों के अंदर जब अभी याँटनी पर 2 जब फूटब मицूट नहीं पॉंचता और पानी उसके उपर उस लेवल नहीं पानी पहुँचता हूँ नहीं पहुत ऑर्रश पुरा की सेक्टर की एक लाइफ लाइन बानी जाती है उस लाइं में अगर आप между खोड़ेंगे ऑपने फसिल की धान की उन्हीं कर में पाएंगे क्योंकि आरस्पूरा, भिष्ष्रा एक highly fertile एरिया are highly fertile लेंड है जहांके वास्मती घ्रोग की जाती है जिसके महत पुरी दुनिया में महती है तो जब तक पानी नहीं महयक रहाया जाएगा तो वासमती की production वो नहीं हो पाएगी proper वो रुपाई नहीं हो पाएगी जिल से किसान आलेडी किसान दोहरी मार जेल रहा है और एक और नहीं मार जली पड़ेगी किसानों को क्या सरकार सिर्फ और सिर्फ बारश पर ही निर्वर रखना चाहती है सरकार को इसमें मेरी अपील है पाणी पहुंचे और किसान अपनी फसल सही समय पर लगा सकी है